गलतियां तो हम सभी करते हैं, लेकिन अच्छा इंसान वही है जो अपनी गलती को रिपीट ना करे। और आप अगर Board Exam की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मार्क्स इसी बात पे डिपेंड करेंगे कि आप कितनी कम गलतियां करते हो। तो physics में मैं पांच ऐसे मिस्टेक बताने वाला हूं जो आपको अवॉइड करनी है, नहीं तो आपके नंबर कटेंगे और फुल मार्क्स लाने का जो आपका सपना है वो पूरा नहीं हो पाएगा। तो चलिए physics में ऐसी कौन सी पांच कॉमन मिस्टेक हैं जो बच्चे अक्सर करते हैं जो आपको नहीं करनी है। चलिए वन बाय वन स्टार्ट करेंगे बच्चों, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सबसे पहले आपको पता है physics में न्यूमेरिकल्स आते हैं और लाइट चैप्टर में जो न्यूमेरिकल्स बनता है उसमें मिरर फॉर्मूला और लेंस फॉर्मूले पे न्यूमेरिकल जरूर पूछा जाता है। अब कई बार हम क्वेश्चन जल्दीबाजी में पढ़कर हम फॉर्मूला गलत लगा देते हैं। तो अगर आप यहां ध्यान से देखोगे कि मिरर फॉर्मूले में यहां साइन प्लस है, है ना, यहां आपका प्लस साइन का यूज हुआ है, लेकिन वहीं लेंस फॉर्मूले में यहां आप देख पा रहे हो साइन माइनस है। तो जल्दीबाजी में आप ये साइन मत गलत लिखना, और ये गलत लिखने पर सारा न्यूमेरिकल गलत हो जाएगा। और यहां तक कि मिरर और लेंस के केस में मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला भी डिफरेंट है। मिरर में मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हम लिखते हैं m equal to minus V upon U, वहीं लेंस में हम लिखते हैं मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला v upon u। तो यहां भी देखिए फर्क है कि नहीं। तो आपको मैग्निफिकेशन और मिरर और लेंस फॉर्मूले का सही यूज करना है, नहीं तो आपका आंसर भी गलत आएगा और आपके नंबर कटेंगे। ठीक है, चलिए पहले मिस्टेक के बाद अब आती है दूसरी मिस्टेक जो बच्चे करते हैं। जब भी बात आती है ओम्स लॉ की ग्राफ की, तो कई बार क्वेश्चन आता है कि ग्राफ बनाओ, आपको पोटेंशियल और करंट का डाटा दे देता है, रीडिंग दे देती है, और उस रीडिंग का यूज करके आपको ओम्स लॉ का ग्राफ बनाना होता है। ठीक है, तो ग्राफ बनाते समय बच्चे अक्सर गलती करते हैं। आपको पहली बात यह ध्यान रखना है, किसी भी ग्राफ में दो एक्सिस होते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ठीक है, और अगर आपको ग्राफ सिर्फ बोला है तो आप वीआई ग्राफ बना दीजिए, जिसमें वाई एक्सिस पे आप पोटेंशियल को प्लॉट कर दीजिए और एक्स एक्सिस पे करंट को प्लॉट कर दीजिए। लेकिन अगर स्पेसिफाई कर दिया है कि आईवी ग्राफ बनाओ, तो फिर आईवी ग्राफ बोला है तो वाई पर आपका करंट हो जाएगा, एक्स पे पोटेंशियल हो जाएगा। और वीआई ग्राफ मतलब वाई पर आपका पोटेंशियल है, एक्स पे करंट है। और ग्राफ बनाते समय जब आप रीडिंग को प्लॉट करेंगे तो आप ये देखिएगा इक्वल इंटरवल लेना जरूरी है। जैसे जीरो से वन, टू, थ्री, फोर, यानी मैं एक एक का डिफरेंस ले रहा हूं, या ऐसे लिख सकता हूं जीरो, वन पॉइंट फाइव, थ्री, फोर पॉइंट फाइव, तो हमेशा डिफरेंस कितना आ रहा है वन पॉइंट फाइव का, तो यानी हमेशा इक्वल डिफरेंस रखना है दो रीडिंग्स के बीच में, चाहे आप एक्स एक्सिस पे प्लॉट करें चाहे वाई एक्सिस पे प्लॉट करें, दो रीडिंग्स के बीच में गैप इक्वल होना चाहिए। ठीक है, तो ग्राफ को ड्रॉ करने भी आना चाहिए।
ग्राफ का स्लोप निकालना आना चाहिए, क्योंकि वीआई ग्राफ का जो स्लोप है वो रेजिस्टेंस की वैल्यू देता है और आईवी ग्राफ का जो स्लोप है वो वन बाई are यानी वन अपॉन रेजिस्टेंस की वैल्यू देता है। तो उस पर भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ग्राफ देकर आपसे पूछ लिया जाए कि बताओ रेजिस्टेंस कितना है, है ना। और फिर ग्राफ की प्रॉपर्टीज आपको याद रखनी है, जो बच्चे नहीं याद रखते हैं, है ना। तो कई बार वो पूछा जाता है कि ओम्स लॉ के ग्राफ के कैरेक्टरिस्टिक बताओ, प्रॉपर्टीज बताओ। तो आपने पढ़ा है कि ओम्स लॉ का ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है, ओरिजिन से पास करता है, है ना। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो यहां मिस्टेक नहीं करनी है, ग्राफ बनाने की प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड मिस्टेक, आपके लाइट चैप्टर में या मैग्नेटिक इफेक्ट या ह्यूमन आई या इलेक्ट्रिसिटी, सब में कोई ना कोई इंपॉर्टेंट डायग्राम है। लाइट में रे डायग्राम है, तो रे डायग्राम हम बच्चे देख लेते हैं लेकिन उसको बनाने की प्रैक्टिस नहीं करते। बस ये पढ़ लेते हैं कि लेंस या मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को यहां रखोगे तो इमेज यहां बनेगी, ऐसी बनेगी, वर्चुअल बनेगी, रियल बनेगी, लेकिन उसकी बनाने की प्रैक्टिस तो करो। और कई सारे रूल समझाए गए हैं, जैसे एक रूल आपको पता है कि नहीं मैं बता देता हूं कि रे डायग्राम बनाते समय या इमेज बनाते समय कम से कम दो रेस का मिलना जरूरी है, है ना। तो इन बातों का ध्यान में रख के आपको जितने भी चैप्टर हैं आपके physics में सबके डायग्राम जरूर प्रैक्टिस करके जाओ Board Exam में। जी हाँ, लेबलिंग के साथ, जैसे ह्यूमन आई का डायग्राम है तो ह्यूमन आई के जो पार्ट्स हैं उनके साथ उसकी लेबलिंग डायग्राम जो एनसीईआरटी में दी है उसको पढ़ के जाओ, क्योंकि हो सकता है उस लेबल डायग्राम पे क्वेश्चन आ जाए, है ना। बात समझ में आ गई? तो आपको हर डायग्राम की प्रैक्टिस करनी है जो भी आपके एनसीईआरटी बुक में दी गई है। आपको नहीं पता आपसे किससे क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो किसी भी डायग्राम को हल्के में ना लें और डायग्राम की लेबलिंग को जरूर ध्यान रखो। अगर लेबलिंग है तो पूछा जा सकता है। उसी तरह जैसे आई डिफेक्ट की बात करें तो मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया का रे डायग्राम और उसके करेक्शन वाले डायग्राम, ये सब भी आप पढ़ के जाइए, है ना। डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट का डायग्राम दिया है मैग्नेटिक इफेक्ट चैप्टर में, वो पढ़ के जाइए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो मिस्टेक बच्चे करते हैं कि हैंड रूल अप्लाई करते समय अक्सर मिस्टेक कर देते हैं। जहां राइट हैंड थंब रूल लगाना है वहां फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा देते हैं, और जहां फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगाना है वहां राइट हैंड थंब रूल लगा देते हैं। पहली चीज, एक क्वेश्चन जब भी पूछा जाए कि फोर्स निकालो, तो क्या फोर्स आपको यहां दिख रहा है? नहीं। फोर्स निकालने के लिए या फोर्स का डायरेक्शन पता करने के लिए हमेशा रूल कौन सा यूज होता है? फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल। और बच्चों को यह पता ही नहीं रहता, बच्चे बार बार राइट हैंड थंब रूल लगा देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। राइट हैंड थंब रूल में केवल दो ही क्वांटिटीज हैं, करंट और बी, बी यानी मैग्नेटिक फील्ड। लेकिन फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में तीन क्वांटिटीज हैं, करंट भी है, मैग्नेटिक फील्ड भी है और फोर्स भी है।
ठीक है। और जब भी स्ट्रेट कंडक्टर की बात होगी या कॉइल के फॉर्म में अगर वायर है, सर्कुलर लूप के फॉर्म में वायर है, उसमें अगर करंट या मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन निकालना हो तो आपके लिए राइट हैंड थंब रूल है। लेकिन अगर ऐसा कहा जाए कि करंट और मैग्नेटिक फील्ड आपस में परपेंडिकुलर है और चार्ज पार्टिकल पर हमने उसको मोशन में ला दिया, चार्ज पार्टिकल को हमने प्रोजेक्ट कर दिया, तो वो किधर डिफ्लेक्ट होगा? तो ये वाला जो क्वेश्चन आ गया, तो डिफ्लेक्शन का डायरेक्शन उधर ही डिफ्लेक्शन होगा जिधर फोर्स लगेगा। तो खुद समझ जाओ कि फोर्स पूछा है यानी इसका direction Fleming left hand rule से लगाएंगे। और एक चीज और, जब हम रूल अप्लाई कर रहे हैं तो आप हैंड भी देख लो कि हम सही हैंड यूज कर रहे हैं। फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल में लेफ्ट हैंड यूज करना है। अब क्या होता है, लगा तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल रहे हैं, लेकिन कई बार बच्चे हैंड गलत यूज करते हैं, है ना। अगर आप ऐसे लगाओगे तो ये मेरा राइट हैंड है, तो लगा तो रहे हो आप फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, लेकिन आपका हैंड गलत है, राइट हैंड, आपको लेफ्ट हैंड यूज करना है। और वहीं राइट हैंड थंब रूल में आपको राइट हैंड यूज करना है। अब रूल लगा रहे हैं लेकिन हैंड गलत यूज कर रहे हैं तो फिर आपसे मिस्टेक हो जाएगी। तो हैंड का भी ख्याल रखिए, ठीक है। और ये क्वेश्चन प्रैक्टिस जितना ज्यादा करेंगे उतना ज्यादा आपसे ये मिस्टेक्स नहीं होंगी, ठीक है। तो दिमाग में बैठ गया ना, जब भी फोर्स की बात आएगी तो समझ जाना कौन सा rule, Fleming left hand rule. अब बात करते हैं आखिरी मिस्टेक जो बच्चे करते हैं साइन कन्वेंशन में, है ना। यू वी का साइन क्या लें पता नहीं चलता। तो एक चीज समझ लीजिए कि अगर मिरर का केस है तो उसका जो सेंटर पॉइंट है, मिरर का सेंटर पॉइंट वो पोल होता है, और लेंस में सेंटर जो होता है वो ऑप्टिकल सेंटर होता है, और जितनी भी डिस्टेंस मेजर की जाती है वो पोल या ऑप्टिकल सेंटर से ही मेजर की जाती है। बाकी चीजें सेम है कि पोल या ऑप्टिकल सेंटर से अगर राइट में डिस्टेंस मेजर करोगे तो पॉजिटिव लोगे, लेफ्ट में डिस्टेंस मेजर करोगे तो निगेटिव लोगे। अब आपने देखा होगा हमेशा यहां मान लीजिए मिरर है या लेंस है तो ऑब्जेक्ट को हमेशा हम इधर ही रखते हैं ना, तो पोल और ऑप्टिकल सेंटर से आपको लेफ्ट जाना पड़ेगा, तब ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस क्या निकलेगी पता चलेगा। तो इसीलिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा माइनस होती है क्योंकि उसको हमेशा लेफ्ट में रखते हैं। तो स्टार्ट यहीं से करना है, आपको राइट जाना है या लेफ्ट जाना है, शुरू यहीं से करोगे, और राइट जाओगे तो पॉजिटिव लोगे, लेफ्ट जाओगे तो निगेटिव लोगे। और प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जो भी हाइट मेजर की जाती है वो पॉजिटिव होती है, और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे कोई भी हाइट मेजर की जाती है तो वो निगेटिव होती है। तो जब हम कहते हैं रियल इन्वर्टेड इमेज, तो इन्वर्टेड इमेज मतलब कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगा, और अगर वो नीचे बनेगा तो उसकी हाइट क्या होगी, निगेटिव।
Virtual and erect image, तो नाम ही है इरेक्ट, इरेक्ट मतलब सीधा, यानी वो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बनेगी, चाहे इधर बने चाहे इधर बने। तो वर्चुअल इरेक्ट के केस में हाइट क्या होगी, पॉजिटिव होगी। और अगर वो वर्चुअल इमेज इधर बन रही है तो उसकी डिस्टेंस पॉजिटिव लेंगे, लेकिन अगर वो वर्चुअल इमेज इधर बन रही है तो उसकी डिस्टेंस नेगेटिव लेंगे, है ना। बात समझ में आ गई? तो बस एक छोटा सा डिफरेंस है, लेकिन यहां बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बाकी चीजें साइन कन्वेंशन मिरर और लेंस के केस में सेम है, बस कहां से स्टार्ट करना है वो पॉइंट अलग अलग है, मिरर में पोल और लेंस में ऑप्टिकल सेंटर। बात समझ में आ गई? तो अगर ये आप पांच मिस्टेक अवॉइड करते हो तो नंबर कटने का चांस तो कहीं है ही नहीं, और साइंस में फुल मार्क्स आपको मिलेंगे। तो साइंस में physics के ये जो मिस्टेक थी वो बहुत कॉमन है, इसीलिए मैंने आपको ये वीडियो बना के दिया है। अब आपसे एक, मैं क्या कहता हूं, मैं आपसे एक चैलेंज लेता हूं कि आपको मैंने वीडियो दिया बनाकर, अब आपको चैलेंज मैं देता हूं कि भाई गलती मत करना ना बच्चों, गलती नहीं करोगे, अपने आप से चैलेंज लो कि नहीं सर गलती नहीं करेंगे, ठीक है। अब Board Exam के लिए तैयारी में जुट जाओ, समय कम है, जो जितना ज्यादा टाइम यूज करेगा वही अच्छे नंबर लाएगा। Thank you so much, tata bye bye.